पीजीआईएमएस की चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर पुष्पा दहिया ने बताया कि कोरोना महामारी के बढ़ते मामलों के मद्देनजर पीजीआईएमएस रोहतक में 80 बिस्तर का कोविड अस्पताल अलग से तैयार किया गया है। अस्पताल में ऑक्सीजन और वेंटिलेटर की कोई कमी नहीं है। उन्होंने बताया कि पीजीआईएमएस में फिलहाल 200 कोरोना संक्रमित मरीज भर्ती हैं, जिनमें कई गंभीर हैं और उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया है, जबकि कुछ की ऑक्सीजन थेरेपी चल रही है।
यहाँ पीजीआई रोहतक में कोविड 19 से 200 के लगभग मरीज़ दाखिल हैं, जिसमें से कुछ काफ़ी सीरियस हालत में हैं जो कि वेंटिलेटर पर हैं और बहुत सारे पेशेंट्स ऑक्सीजन थेरेपी पे चल रहे हैं। हमारे पास 243 के करीब बिस्तर अवेलेबल हैं, जिसमें से 200 भरे हुए हैं। 40 के करीब अभी हमारे पास जगह है, लेकिन इसके साथ-साथ हमने 80 बिस्तर का एक और कोविड की बिल्डिंग तैयार कर ली है, जिसको भी हमें उम्मीद है कि आज शाम तक हम उसको चालू कर देंगे अगर हमें ज़रूरत महसूस होती है।
डॉक्टर दहिया ने बताया कि पिछले एक सप्ताह के दौरान पीजीआईएमएस के लगभग 200 स्वास्थ्यकर्मी कोरोना संक्रमण की चपेट में आ चुके हैं। उन्होंने लोगों को कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रकोप से सचेत करते हुए कहा कि लोग अभी भी कोरोना महामारी को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं और बिना मास्क के ही सड़कों पर घूम रहे हैं। लोगों को इससे बचाव के लिए कोरोना के मानक नियमों का पालन करना चाहिए।
जो सबसे अहम बात है कि पिछले एक हफ्ते में करीब-करीब 200 जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वो कोविड 19 से संक्रमित हो चुके हैं और इससे हमारा जो मैन वर्क फोर्स है उसमें काफ़ी कमी आ गई है।